Q1. हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा? अपने राज्यों में सभी स्तर के स्कूल कॉलेज में प्रवेश को मुप्त कर दिया गया. A. असम सरकार, B. उत्तर प्रदेश सरकार, C. महराश्टरा सरकार, D. हिमाचल सरकार, इसका सही उत्तर है. A. असम सरकार, असम की बात करे C.S.I.R. ने किसके साथ साझेदारी की है? A.W.H.O. B.A.I.M. अटल इनोवेशन मिशन. C.M.H.R.D. B. इन में से कोई नहीं. इसका सही उत्तर है. B.A.I.M. यानी अटल इनोवेशन मिशन. वैग्यानिक और ओद्योगिक अनुसंधान परिशत, Council of Scientific and Industrial Research ने भारत में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए अटल इनोवेशन मिशन एम के साथ साझेदारी की है. एम भारत सरकार की एक प्रमुक पहल है जो देश में नवाचार और उद्यमिता की संस्कृती को बढ़ा CSIR Incubators के जरिये विश्व स्तरिय स्टॉर्ट अप का समर्थन करेगी. नई साझेदारी से नवाचारों के नए मौडल्स पर आधारित संयुक्त प्रयासों, CSIR Innovation पाकों की स्थापना करने की बात कही गई है. एम की एक पहल Arise के साथ CSIR के सहयोग से, वे MSME उद्योग में नव पाचार और अनुसंधान को प्रोट साहित किया जाएगा. अटल टिंकरिंग लाप्स और जिग्यासा नामक परियोजनाई इस दिशा में महत्व पूर्ण भूमिका निभा सकती है. CSIR द्वारा संचालित जिग्यासा परियोजना के तहित अब तक 3 लाग से अधिक स्कूली बच्चों को वैज्यानिकों से सीधा साक्षाक कार करने या फिर वैज्यानिक प्रयोग शालाओं में जाने का मौका मिला है. दूसरे बिंडों पर बात करें तो, नीती आयोग के उपाध्यक्ष राजीब कुमार तथा CEO अमिताप कांथ है. वैज्यानिक और और अध्योगि B. 120 C. 168 D. 180 इसका सही उत्तर है. C. 168 Q4. हाल ही में किसके द्वारा 500 करोर के पेमिंट्स इंफ्रास्ट्रुक्टर डेवलप्मेंट फंड स्थापित करने की घोशना किया गया? A. S. B. I. B. R. B. I. C. W. O. D. इन में से कोई नहीं. इसका सही उत्तर है. P. I. D. F. का गठन किया गया है. R. B. I. ने अधिक राहकों को टायर 3 से टायर 6 केंद्रों और पूर्वोत्तर राजियों में पॉइंट ओफ सेल P. O. S. इंफ्रास्ट्रुक्टर स्थापित करने के लिए प्रोचसाहित करने के लिए पेमेंट्स इंफ्रास्ट्रुक्टर डेवलप्मेंट फंड बनाने की घोशना की है. इस फंड से R. B. I. का लक्ष भारत भर में विशेश रूप से अंदिजर्व क्षेत्रों में भुक्तान प्रणाली के डिजिटली करन को प्रोचसाहित करने के लिए स्वीकृती मूल भूत सनरचना पर जोर देना है. R. B. I. P. I. D. F. एक सलाहकार परिशत के माध्यम से संचालित किया जाएगा. और इसका प्रबंधन और प्रशासन भारतियर रिजर्व बैंक द्वारा किया जाएगा. हाल ही में लॉंच किये गए पेमेंस इंफ्रास्ट्रक्चर डैवलप्मेंट फंड P. I. D. F. में भारतियर रिजर्व बैंक द्वारा 250 करोर रुप्य का प्रारंभिक योगदान दिया जाएगा. जो कि कुल राशी का आधा हिस्सा होगा और बाकी का आधा हिस्सा कार्ड जारी करने वाले बैंकों और देश में परिचालित कार्ड नेट्वक को द्वारा वहन किया जाएगा. PIDF को कार्ड जारी करने वाले बैंकों और कार्ड नेटवर्क से परिचालन खर्च को कवर करने के लिए आवर्ती योगदान भी प्राप्त होगा बताते चले की RBI के 25 वे गवनर शक्तिकानता दास है इसका मुख्याले मुंबई में है इसकी स्थापना एक अप्रेल 1935 कोलकाता में हुई थी Q5. हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा ओनलाइन कचरा प्रबंधन प्लेटफॉर्म लांच किया गया A. मध्यप्रदेश B. चत्तिसगर C. राजस्थान B. आंध्रप्रदेश इसका सही उत्तर है B. आंध्रप्रदेश आंध्रप्रदेश के मुख्यमंत्री वायस जगन मोहन रेड़ी द्वारा आंध्रप्रदेश पर्यावरन प्रबंधन निगम आंध्रप्रदेश एन्वायमंट मैनेजमेंट कॉपरेशन AP EMC B. कि ओनलाइन वेस्ट एक्सचेंज वेबसाइट का शुभारंब किया गया है इस वेबसाइट को विश्व पर्यावरन दिवस के अवसर पर लॉंच किया गया था इसी के साथ आंध्रप्रदेश कचरा एक्सचेंज वेबसाइट शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है राज्य सरकार इस मंच के जरिये जहरीले कच्रे के सो प्रतिशत सुरक्षित निप्टान उचित रेकिंग, जांच और कच्रे के ओडित को कवर करके पर्यावरन का संरक्षन सुनिष्चित करेगी आंध्र प्रदेश सरकार इस प्लेटफॉर्म से 6 आर यानी रिड्यूस, रिफर्बश, रियूस, रिसाइकल, रिडिजाइन और रिमानुफाक्चर को प्रोटसाहित करेगी आंध्र सरकार द्वारा इसे राज्य में विभिन कमपनियों द्वारा उत्पन कच्रे के वैग्यानिक निप्तान के लिए एक उप्युक्त प्रणाली की आवश्यक्ता के मद्देनजर शुरू किया गया है इस तरह ATEMC पूरे राज्य में कच्रे के उत्पादन की निग्रानी कर पाएगा और इसके वैग्यानिक निप्तान के ये प्रभावी उपाय करने में भी सक्षम होगा आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वायस जगन मोहन रेड़ी तथा राज्यपाल विस्वा भुसन हरिचंदन है Q6 हाल ही में World Brain Tumor Day कब मनाया गया A. 5 June B. 6 June C. 7 June B. 8 June इसका सही उत्तर है B. 8 June बताते चले कि 8 June को विश्व भर में Brain Tumor Divis World Brain Tumor Day 2020 मनाया जा रहा है Brain Tumor एक ऐसी गंभीर समस्या है जो व्यक्ति के मस्तिष्क की कोशिकाओं में अपना जमाव कर लेती है ऐसे में ये कोशिकाए अनियंत्रित तरीके से बढ़ने लगती है जो कि व्यक्ति के मस्तिष्क और उसके जीवन दोनों के लिए खतरनाक होती है 8 June को World Brain Tumor Day के साथ साथ विश्व महसागर दिवस यानी World OCN Day मनाया जाता है Q7. हाल ही में किस हवाई अर्डा को प्लेटिनम मान्यता प्राप्थ हुई है A. हाईदरबाद राजीव गांधी हवाई अर्डा B. छत्रपती शिवाजी हवाई अर्डा C. इंदिरा गांधी हवाई अर्डा D. इन में से कोई नहीं इसका सही उत्तर है A. हाईदरबाद राजीव गांधी हवाई अर्डा Q8. हाल ही में किस महिला सुपर लीग फुटबॉल खिताब से सम्मानित किया गया A. Belgium FC B. Germany FC C. Chelsea FC B. इन में से कोई नहीं इसका सही उत्तर है C. Chelsea FC Q9. हाल ही में किस के द्वारा 21 बिलियन डॉलर से ज्यादा राशी COVID-19 से लड़ने में मदद के लिए देने की बात कही गई A. IMF B. G20 C. World Bank D. इन में से कोई नहीं इसका सही उत्तर है B. G20 ये 20 सदस्यी समुह G. B. अंतर राश्ट्रिय आर्थिक सहयोग का प्रमुख मंच है जो हर महादवीब के विक्सित और विकास शील दोनों देशों के नेताओं को एक मंच पर साथ लाता है G. B. समुह के सदस्य देश है अर्जेंटिना, आस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, फ्रांस जर्मनी, भारत, इंडोनेशिया, इटली, जापान, मेक्सिको, रूस, सउधी अरब, दक्षिन अफ्रीका बताते चले कि इस बार G. B. समुह के सदस्य देश की बैठक नवंबर में सउधी अरब में होगी अगर आपको याद हो तो, वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से 21 अप्रैल को G. B. देशों के क्रिशी मंत्रियों की असाधारन बैठक का आयोजन किया गया यह बैठक COVID-19 के साथ साथ खाध्य सुरक्षा, सुरक्षा और पोशन पर इसके प्रभाव पर चर्चा को लेकर आयोजन की गई थी भारत की ओर से केंद्रिय क्रिशी मंत्री नरेंद्र सिंग तोमर ने सुधी अरब की अध्यक्षता में आयोजन जी 20 क्रिशी मंत्रियों की असाधारन आभासी बैठक में हिस्सा लिया था इसका सही उत्तर है बताते चले की मोनिका कपिल मोहता को स्विचलेंड में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है वह वर्तमान में स्वीडन में भारत के राजदूत के रूप में कार्यरत हैं वह 1985 बैच की इफसाधिकारी हैं मोनिका कपिल मोहता स्विचलेंड में भारत के वर्तमान राजदूत सिभी जॉर्च की जगह लेंगी सिभी जॉर्ज को कुवेत में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है दूसरे विकल्पों की बात करें तो रवीश कुमार को फिनलेंड का तथा राहुर श्रीवास्तव को रुमानिया का राजदूत बनाया गया है नोट एक हाल ही में कंणर भाशा के मशहूर अभिनेता चिरंजीवी सर्जा का निधन हो गया बताते चले की कंणर अभिनेता चिरंजीवी सर्जा ने अपने फिल्मी करिया की शुरुआत वायो को त्रक फिल्म से की थी उनकी आखिरी कन्नर फिल्म एक्षन ड्रामा शिवार जुना थी नोट दो हाल ही में भारतिय उद्योग परिसंद ने रिची रेलवे जंक्षन को गोर्डन रेटिंग पिया नोट तीन हाल ही में उत्तराखन के मुख्य मंत्री ट्रिवेंडर सिंग रावत के द्वारा अपने राज्य के सबसे बड़े जैब विविद्ता पाक का उध्धातन किया गया